चेहरे पे झाइयाँ रातों रात नहीं आती है, उसी तरह उसको रातों रात रिमूव करना पॉसिबल नहीं है। ये आपसे मेहनत मांगती हैं। जी हाँ, अगर आप कंसिस्टेंटली इस रेमेडी का एप्लीकेशन 15 दिन लगातार कर लोगे तो आपको आपकी स्किन में बहुत अच्छे डिफरेंस देखने को मिलेंगे। ये आपके फेस से jhaiya, मेलाज्मा या जिसको pigmentation कहते हैं, hyper pigmentation, किसी भी तरह के dark spots, चाहे वो धूप की वजह से बने हो या फिर हल्के फुल्के कटने छिलने के निशान हो, उन सबको रिमूव करने की कैपेसिटी रखती है ये रेमेडी। इस रेमेडी को लेके मैं इतनी ज़्यादा कॉन्फिडेंट इसलिए हूँ because मैंने इसका असर अपनी आंखों से देखा है। आप 15 दिन लगातार अप्लाई कर लीजिए, 100% आप भी डिफरेंस नोटिस करोगे। देन कमेंट बॉक्स में आके अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस रेमेडी में दो छोटे-छोटे स्टेप्स होने वाले हैं। दोनों स्टेप्स आपको पर डे फॉलो करने हैं। फर्स्ट स्टेप में हम अपने लिए एक फेस पैक प्रिपेयर करेंगे। इसके लिए हमको लेना है कच्चा आलू। इसको बढ़िया से वॉश करके पील ऑफ कर लीजिए। देन अच्छी तरह से ग्रेट करना है। आप चाहें तो इसके छोटे पीसेस करके ग्राइंड भी कर सकते हैं। हमको आलू के जूस की ज़रूरत है, तो मैंने ग्रेटेड आलू अच्छी तरह मुट्ठी में दबा के इसका सारा जूस निकाल लिया है। आलू में विटामिन सी भर भर के होता है। ये आपकी स्किन पे एज अ ब्लीचिंग एजेंट काम करता है। फेस पे किसी भी तरह के दाग धब्बे हो रिमूव करने की कैपेसिटी रखता है। साथ ही साथ ये सनटैन को रातों रात रिमूव कर सकता है। आपकी स्किन को इवन टोन करता है और स्किन पे एक बढ़िया वाला ग्लो लाता है, आपका रंग भी निखारता है। तो ये मैंने लिया है तकरीबन 3 से 4 टेबल स्पून। अब मैं इसमें ऐड करूंगी हनी, जी हाँ शहद। ये हमको लेना है हाफ टेबल स्पून। देन जो इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जाएगा, हमको लेना है कस्तूरी हल्दी, जी हाँ जिसको वाइल्ड टर्मरिक या जंगली हल्दी भी कहते हैं। जी नहीं, किचन की हल्दी आपको यहाँ पे नहीं लेनी है। कस्तूरी हल्दी मैंने 1/4 टेबल स्पून ली है। ये किसी भी तरह के दाग धब्बे रिमूव कर सकती है बिना किसी साइड इफेक्ट के। साथ ही साथ ये आपका रंग निखारने का काम करती है। अगर आपके फेस पे एक्टिव पिंपल्स और एक्ने है, इस रेमेडी का रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे धीरे धीरे वो भी रिमूव होने लगे हैं। साथ ही साथ स्किन से ये एक्सेस ऑयल को रिमूव कर देती है, जिससे आपके फेस पे जो चिपचिपाहट सी बनी होती है उसमें आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। इन तीनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है। देन साफ फेस पे आपको ये अप्लाई करना है। रात में सोने से पहले अगर आप इस रेमेडी का इस्तेमाल करते हैं तो आपको फ़ायदे ज़्यादा मिलेंगे और जल्दी मिलेंगे। अच्छी तरह से लगाने के बाद आपको तकरीबन 20 मिनट्स तक वेट करना है। हमने इसमें हनी का इस्तेमाल किया है, इसलिए ये पैक पूरी तरीके से नहीं सूखेगा। 20 मिनट्स के बाद आप नॉर्मल पानी से फेस वॉश कर लीजिए। देन हम बढ़ेंगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ।
ये फेस पैक रिमूव करने के बाद हमको लेना है तकरीबन half tablespoon aloe vera gel. Aloe vera gel आपकी स्किन को हाइड्रेशन तो देगा ही, साथ ही साथ ये दाग धब्बों पे काम करेगा, आपका रंग निखारेगा। अगर आपकी स्किन पे सनटैन की प्रॉब्लम है उसको भी क्योर करेगा एलोवेरा जेल। इसमें हम ऐड करेंगे तकरीबन सात से आठ ड्रॉप रोज वाटर यानी गुलाब जल। थोड़ी अच्छी क्वालिटी का रोज वाटर इस्तेमाल कीजिएगा ताकि इसके पूरे बेनिफिट्स हमको मिल सकें। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करना है, फेस पे नेक पे अप्लाई करके तकरीबन चार से पाँच मिनट का हल्के हाथों से मसाज देना है। फेस पैक लगाने के बाद पोर्स ओपन हो जाते हैं, रोज वाटर उनको श्रिंक करने का काम करता है, साथ ही साथ ये आपकी स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करता है, स्किन पे एक बढ़िया सा ग्लो लाता है और आपके फेस के दाग धब्बे भी रिमूव करता है रोज वाटर। चार से पाँच मिनट हल्के हाथों से मसाज देने के बाद आपको ये रात भर फेस पे लगा रहने देना है। देन मॉर्निंग में आप फेस वॉश कर सकते हैं। ये दोनों स्टेप्स तो आपको पर डे फॉलो करने ही है, साथ ही साथ आप पर डे कम से कम एक से डेढ़ लीटर पानी पीजिए, सनस्क्रीन का इस्तेमाल ज़रूर करिए and vitamin C rich food लीजिए। आप देखेंगे धीरे धीरे कैसे आपकी स्किन में मैजिक होता है। फेस से pigmentation, मेलाज्मा, दाग धब्बे ऐसे गायब होंगे जैसे कभी थे ही नहीं। तो आज से इस रेमेडी का एप्लीकेशन शुरू करिए, देन अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक दिए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत ख्याल रखें। Thanks for watching, bye bye.